Hi everyone, welcome back to First Investment and my name is Shivansh Bhasin. So आज की वीडियो में हम लोग जो बात करने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है। आज हम लोग बात करेंगे कि निफ्टी बैंक निफ्टी पे कल हम लोगों को एक्चुअल में करना क्या है। आज मार्केट जिस तरीके से हम लोगों ने डिसाइड करी थी एक्चुअल में बिल्कुल वैसी मार्केट का ही। मैंने आप लोगों को कल की वीडियो में ज़रूर कहा था कि मार्केट ऊपर जा सकती है, बट अगर मार्केट ऊपर जाएगी, सारे डाटा मार्केट को ऊपर जाते हुए दिखा रहे हैं, बट एक डाटा है जो मार्केट को नीचे लेकर आ सकती है। वो डाटा क्या हम लोगों ने बात करा था, एफ I I का। हमने बोला था कि एफ I I ने इंडेक्स का फ्यूचर भी शॉर्ट कर रखा है, प्लस वो लोग ऑप्शंस पे भी शॉर्ट है। सो अगर मार्केट ऊपर खुलती है तो दोपहर में एक ऐसा टाइम आ सकता है कि वहां पर एफ I I अपना कंट्रोल ले ले और मार्केट दोबारा नीचे आ जाए, और एग्जैक्टली वैसा वहां पर हुआ। सो, अब देखते हैं कि एक्चुअल में अब एफ I I का डेटा क्या कह रहा है, अब क्या सिनेरियो बन रहा है या क्या चेंजेस हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं। सारी बातें करेंगे इस वीडियो के अंदर, प्लस पांच स्टॉक्स की और बात करेंगे कि आप लोग बाय करके चल सकते हैं एज अ स्विंग ट्रेड और एज अ इंट्राडे। सो सारी बातें होंगी इस वीडियो के अंदर, सो बने रहिएगा। वीडियो को लाइक करके छोड़ दीजिए, सब्सक्राइब करना नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को एंड शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, और बिल्कुल हेडफोन्स लगा के, ईयरफोन्स लगा के बैठे रहिए और आप लोगों को ये पूरी वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेगी। सो चलिए without wasting any time start करते हैं और मैं आपसे मिलता हूं वीडियो के अंदर। सो गाइस, सबसे पहले हम लोग स्टॉक्स की बात कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग निफ्टी बैंक निफ्टी की बिल्कुल थॉरली एनालिसिस करेंगे। सो, सबसे पहला स्टॉक आप लोगों को मैं बता रहा हूं, स्टॉक का नाम है मास फाइनेंशियल सर्विस। अब बहुत सारे लोगों को सबसे पहली बात तो दिक्कत आती है कि उन लोगों को नाम समझ में नहीं आता है यहाँ पर लिखा हुआ। सो आप लोग क्या कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने पांचों स्टॉक्स के नाम लिखे हुए हैं, आप उनको नोट कर सकते हैं एंड अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर आप लोग, और दूसरी चीज, आप लोग वीडियो क्वालिटी जब आप लोग यूट्यूब पे देख रहे हैं तो अपने फोन में देख रहे हैं, सेटिंग्स पे जाके, यूट्यूब की सेटिंग्स पे जाके आप लोग अपनी क्वालिटी वीडियो की थोड़ी और अच्छे से इंक्रीज कर लीजिए कि आप लोगों को चार्ट्स और अच्छे से क्लियर दिखे और समझ में आए, ठीक है। सो सबसे पहला स्टॉक आप लोगों को मैंने बताया मास फाइनेंशियल सर्विस का। स्टॉक पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा था, आप लोगों को क्लियरली दिख रहा है। रेंज के बाद एक ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट के बाद दोबारा एक रेंज के अंदर आ गया और अब ब्रेकआउट दे रहा है। आप लोगों को मैंने पास्ट में ऐसे बहुत स्टॉक्स दिए हैं कि कुछ जो ब्रेकआउट देते हैं उसके बाद दोबारा कंसोलिडेट करना स्टार्ट कर देते हैं ब्रेकआउट के बाद ही, और जब उनका ब्रेकआउट आता है तो आप लोगों को पता होगा कि इस पर एक हेवी मूवमेंट आ सकती है। स्टॉक को ट्रेड कैसे करना है, आप देख सकते हैं कि एक शार्प अप मूव आई, एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करा, it kind of formed a bullish pennant pattern. Bullish pennant pattern form कर चुका है। अब आप लोगों को ट्रेड कैसे करना है वो मैं बता देता हूं। देखिए ब्रेकआउट ऑलरेडी आ चुका है, ब्रेकआउट आया, उसके साथ साथ हम लोग देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स भी इंक्रीज होते हुए हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पे एक चीज और है, मैं वॉल्यूम इंडिकेटर का यूज करता हूं एंड मैं आप लोगों को बताता हूं कि बढ़िया बाय लेवल्स आप लोगों के लिए क्या है। सो, यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूं। देखिए ये मैंने वॉल्यूम इंडिकेटर का यूज करा एंड यहाँ पर हम लोगों को पता चलता है एक्चुअल में, ये रेड कलर की लाइन देख रहे हैं, ये रेड कलर की लाइन हमें बताती है कि कहां पर सबसे ज्यादा पोजीशन होल्ड करके, मतलब हमें वहां पर रेजिस्टेंस और सपोर्ट का एक आइडिया दे देता है। सो, जो हमें रेजिस्टेंस और सपोर्ट का आइडिया मिल रहा है वो मिल रहा है अराउंड एट सेवेंटी फाइव के आसपास। एट सेवेंटी फाइव के आसपास इसकी क्लोजिंग हुई है। सो, अभी इसकी क्लोजिंग हुई है एट सेवेंटी एट पे। अब बाय कैसे करना है उसकी बात कर लेते हैं। सो, हम लोगों को एट एटी टू के ऊपर इसे बाय करना है, स्टॉक को एट एटी टू के ऊपर बाय करना है। It's a swing trade और जो स्टॉप लॉस होगा आप लोगों का वो एट थर्टी फोर का होगा। टारगेट आपके नाइन सिक्सटी रुपीज के होंगे। So one is to two के आसपास का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो है स्टॉक के अंदर। आप लोग डेफिनेटली स्टॉक को अपने वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं, अगर आप लोग ट्रेड करना चाहें तो कर सकते हैं। ठीक है, आ, बात करते हैं अपने सेकंड स्टॉक की तरफ। स्टॉक का नाम बता दिया नीचे, वरना डिस्क्रिप्शन पे आपको नाम मिल जाएगा। बात करते हैं अपने सेकंड स्टॉक की तरफ। सो हमारा सेकंड स्टॉक जो है that is Amber. And Amber के ऊपर लाइव स्ट्रीमिंग जब भी मैं लगातार एक एक हफ्ते से कर रहा था, सो बहुत सारे क्वेश्चंस पुट अप आए थे अंबर के ऊपर। फाइनली यहाँ पर एक ब्रेकआउट आ गया है और ब्रेकआउट मुझे लग रहा है कल के trading सेशन में बहुत अच्छा आ सकता है। सो इसको चेक कर लेते हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं सबसे पहले तो एक ट्रायंगल पैटर्न पे था और ये रेड, ये जो ब्लैक कलर की लाइन है इसे मैं रेड कर देता हूं। ठीक है, इस रेड कलर की लाइन के ऊपर ये सस्टेन नहीं कर पा रहा था। आप देख रहे थे इस रेड कलर की लाइन के ऊपर इसने ब्रेकआउट दिया था टेंथ फेब ट्वेंटी ट्वेंटी वन को और ब्रेकडाउन दिया था ऑलमोस्ट टेंथ मई को। टेंथ मई के ब्रेकडाउन के बाद हम देखते थे ये स्टॉक कभी भी ऊपर नहीं जा पाता था on a closing basis, but आज के trading सेशन पे इसने ऊपर क्लोजिंग दी है। I think इस पे एक बढ़िया मूवमेंट कल खुलते ही हम लोगों को देखने को मिल सकती है और ये अच्छे टारगेट्स दिखा सकता है। दूसरी बात, यहां पर इसने एक inverse head and shoulder pattern भी क्रिएट करा है और अब अगर इसका ब्रेकआउट आता है तो हमें अच्छे टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। अगर मैं इसके टारगेट्स की बात करूं तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम लोग hundred points seventy to hundred points की मूवमेंट मैं कल इस स्टॉक के अंदर एक्सपेक्ट कर सकता हूं या फिर आने वाले एक से दो दिन के अंदर। तो स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रख सकते हैं। अगर ब्रेकआउट कंटिन्यू रहता है तो अच्छे टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। बाइंग प्राइस इसका क्या होगा, सबसे पहले करंट प्राइस की बात करते हैं। सो करंट प्राइस है थ्री जीरो फाइव टू का। आप लोगों को थ्री जीरो फाइव सेवन के ऊपर पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज होती है, you can go for a buy. उसके बाद आप लोग फिफ्टी टू सेवेंटी पॉइंट्स के टारगेट्स के साथ स्टॉक को होल्ड करके रख सकते हैं। स्टॉप लॉस जो आप लोगों का होगा वो आपका होगा अराउंड थ्री जीरो टू एट का। यस, थ्री जीरो टू एट का आपका स्टॉप लॉस है और आप उसे होल्ड कर सकते हैं। बात करते हैं अपने सेकंड थर्ड स्टॉक की। हमारे दो स्टॉक बात कर ली है, थर्ड स्टॉक की बात करते हैं। So our third stock is Confipit. आप मैं स्टॉक का नाम दिखा देता हूं, या Confidence Petro India Limited, Confidence Petro India Limited stock पे अगर आप देखेंगे सो आप यहां पर देख सकते हैं एक शार्प अप मूव आई, उसके बाद ऑलमोस्ट अप्रैल से ये एक कंसोलिडेशन फेज पे है एंड वॉल्यूम्स भी इंक्रीज नहीं कर रहे थे ज्यादा, बट इसने आज के trading सेशन पे ब्रेकआउट दिया है, ब्रेकआउट के ऊपर सस्टेन करा है, वॉल्यूम्स पर करे हैं और उसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो आर एस आई भी इंक्रीज कर रहा है। आर एस आई सिक्सटी seven है, जब अगर सिक्सटी थ्री या सिक्सटी फोर के ऊपर ऊपर होता है और अगर मुझे कहीं ब्रेकआउट दिखता है तो मेरे को बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज दिखती हैं और एक्चुअल में वो टारगेट अचीव करता है। ठीक है, मोमेंटम आता है, मतलब ये मोमेंटम हो गया कि कंटिन्यू कर सकता है आने वाले एक दो दिन के अंदर। सो स्टॉक के अंदर आप लोग अपनी एक बाइंग बना के रख सकते हैं। सिक्सटी सिक्स रुपीज पे अभी ये ट्रेड कर रहा है, sixty six point seven zero के ऊपर पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज होती है, you can go for a buy. और इसके जो मैं टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूँ सेवेंटी फाइव रुपीज के कर रहा हूँ, तब तक के लिए आप होल्ड कर सकते हैं with a stop loss of sixty three या सिक्सटी टू रुपीज का। स्टॉक अच्छा है, स्टॉक का शॉर्ट फॉर्म जो यूज होता है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिखा हुआ है, तो आप उसके थ्रू स्टॉक को फाइंड कर सकते हैं। बात करते हैं अपने नेक्स्ट स्टॉक की। So that is our next stock is N H. N H ये बहुत पहले मैंने स्टॉक आप लोगों को रिकमेंड करा होगा और इसने मूवमेंट नहीं दी थी उस समय, मतलब बहुत ज्यादा टाइम कंसोलिडेट करते रहा, बट अब ये मूवमेंट देने के लिए तैयार हो रहा है। अगर आप देखेंगे सबसे पहली चीज कि ये एक रेंज के अंदर, एक राइजिंग चैनल के अंदर ये स्टॉक काम कर रहा है। दूसरी चीज अगर आप देखेंगे ये ब्लैक कलर की लाइन पे फोकस करेगा, ठीक है, इस ब्लैक कलर की लाइन पे अगर आप देखेंगे, ये वाली ब्लैक कलर की लाइन, इस ब्लैक कलर की लाइन पे अगर आप देखेंगे इसके ऊपर इसने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अभी तक क्लोजिंग नहीं दी है। आप देख रहे हैं इस ब्लैक कलर की लाइन के ऊपर एक बार आया था, ऊपर गया था, बट बियरिश कैंडल बना के दोबारा नीचे आ गया था, और ये बात है टेंथ ऑफ फेब की। सो, इसके ऊपर अभी तक क्लोजिंग नहीं दी है, अब एग्जैक्ट उसी लेवल पे दोबारा है, क्लोजिंग भी एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पे दी है। सो, अगर कल ब्रेकआउट आता है तो अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। उसके अलावा ये ब्लू कलर की लाइन देख रहे हैं जो मैंने ऊपर हाई से कनेक्ट करी हुई है, ये बता रही है कि एक कप एंड हैंडल पैटर्न बना है, this is the cup and this is the handle. इसका भी ब्रेकआउट आता है, दोनों सेम लेवल पे ब्रेकआउट है, दोनों सेम लेवल पे ब्रेकआउट आता है तो अच्छी बाइंग आ सकती है। थर्ड चीज यहां पर आप देख रहे हैं ये छोटी सी मैंने एक ब्लैक लाइन और क्रिएट करी हुई है यहाँ पे, ये ब्लैक लाइन हमें बता रही है कि एक bullish head and shoulder pattern बना है और इसका ब्रेकआउट दे चुका है। ब्रेकआउट देने के बाद आप वॉल्यूम्स देख रहे हैं तीन दिन से लगातार इंक्रीज कर रहे हैं, यहां पर मतलब मोमेंटम जनरेट हो रहा है, लोग बायर्स इसके अंदर इंटर कर रहे हैं। सो, अगर कल एक ब्रेकआउट आता है, अब मैं लेवल बता देता हूं, करंट प्राइस है इसका five zero four five zero five के आसपास, फाइव जीरो सेवन ब्रेक होगा ना और पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज होगी तो बाय कर लेना, क्योंकि पंद्रह मिनट की कैंडल एक कंफर्मेशन कैंडल होगी कि सस्टेन कर रहा है उसके ऊपर। बाय कर सकते हो, दस पंद्रह रुपए के लिए स्टॉक को होल्ड कर सकते हो। मुझे लगता है कि कल के कल आपको टारगेट्स दिखा सकता है, मतलब ऑलमोस्ट five hundred twelve five hundred fifteen तक ये स्टॉक जा सकता है। आप इस पर अपनी प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर सकते हैं।
मैं आप लोगों को ये स्विंग ट्रेड के लिए क्यों नहीं दे रहा, क्योंकि मुझे एक और तमीज का बुलिश कंफर्मेशन चाहिए और जो कि मुझे मिल सकता है एक डेली कैंडल की क्लोज का। अब कल अगर हो सके कि यार ये तो बहुत ऊपर चले जाए तो हम लोग अपनी अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे। सो, उसी के लिए मैं आप लोगों को आज सजेस्ट कर रहा हूं, अगर आप लोगों को लगता है ये कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है सो फाइव हंड्रेड फिफ्टीन पे कुछ क्वांटिटीज एग्जिट करके स्टॉप लॉस अपना बाइंग प्राइस पर रख लेना और उसके बाद जितना ऊपर जा रहा है इसे होल्ड करे रहने देना। बट जब तक पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज नहीं होती तब तक ट्रेड बिल्कुल भी मत लेना। अब बात करते हैं अपने लास्ट स्टॉक के। लास्ट स्टॉक में मैं ज्यादा श्योर नहीं हूं क्योंकि ये ना सस्टेन नहीं करा था आखिरी टाइम पे। सो, इस स्टॉक का नाम है J S W steel. J S W steel पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को क्लियरली पता है कि एक सपोर्ट है। उसके अलावा यहाँ पर इसने एक डब्ल्यू टाइप ऑफ पैटर्न को फॉर्म करा है। डब्ल्यू पैटर्न को फॉर्म करने के बाद ये एक नेक लाइन है, इसका ब्रेकआउट अगर देता है तो एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। करंट प्राइस है जे एस डब्ल्यू स्टील का around six ninety five rupees का, सेवन हंड्रेड एंड वन रुपीज के ऊपर पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज होती है तो एक बाइंग आ सकती है जो कि इसे seven twenty to seven forty तक के लेवल्स भी लेकर जा सकती है। तो स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करिए। सेवन हंड्रेड एंड वन के ऊपर पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज होती है तो स्विंग ट्रेड ऐसा लेकर चल सकते हो for a target of seven twenty seven forty. Okay, तो ये पांच स्टॉक्स हो गए जो मैंने आप लोगों को बताने थे। अब बात करते हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी की। सबसे पहले ओपन कर लेता हूं मैं निफ्टी का चार्ट्स एंड निफ्टी के चार्ट्स पे आप लोगों को क्लियरली पता था, मैंने आपको बोला था ये एक सपोर्ट है, ये रेड कलर की लाइन एक सपोर्ट है। जब तक इस सपोर्ट के नीचे पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज ना हो, एक तमीज की बियरिश कैंडल, तब तक हमें शॉर्ट नहीं करना, अदरवाइज हम लोग सेल ऑन राइज करेंगे, ठीक है। और मैंने आपको एक बात बोली थी कल की वीडियो पे कि अगर ऊपर जा रहा है तो बाइंग मत करिएगा क्योंकि सेलिंग आ सकती है एफ I I के डाटा के चक्कर पे। सो, अब पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम ओपन कर लेते हैं एंड इसको फर्दर एनालिसिस करते हैं, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं, I hope आप लोगों को ये विजिबल होगा, ठीक है। मैं इसको हटा देता हूं। यहां पर आप लोगों को बस इतनी चीज देखनी है, क्या हुआ एक्चुअल में आज के trading सेशन के अंदर। मैं एक नेकलाइन और क्रिएट कर देता हूं आप लोगों के लिए, जो कि ये नेकलाइन है, ठीक है। अब यहां पर आपको देखना है ये जो दो टॉप है, ये जो दो आप लोगों को सबसे ऊपर लाइंस दिख रही हैं, दोनों लाइन है एक रेजिस्टेंस का, ठीक है। ये जो नीचे वाली लाइन दिख रही है ये एक सपोर्ट है। सो मतलब अभी जो टॉप और जो सपोर्ट की मैंने बात करी ये एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है निफ्टी, जो कि फिफ्टीन थाउजेंड नाइन ट्वेंटी से लेके फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स फोर्टी की रेंज का है। सो उसी की रेंज पे अभी मार्केट ट्रेड कर रहा है। अब अगर बात करें तो अभी स्टॉक, अभी ये इंडेक्स कहां पर है इस टाइम, सो वो बिल्कुल अपने सपोर्ट लेवल पे है। सो अगर यहां पर एक सेल ऑफ आता है इस लेवल से, एक बियरिश मूवमेंट के साथ नीचे जाता है, सो वो सीधा फिफ्टीन थाउजेंड फोर सिक्सटी तक भी स्टॉक जा सकता है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपको two hundred points Nifty down side के अंदर दिखा सकता है, जो कि ये लेवल है, ठीक है। सो अब यहां पर हम लोगों के लिए अगर बियरिश आता है तो ये हमारा स्टॉप लॉस होगा, हंड्रेड रुपीज का स्टॉप लॉस होगा, टू हंड्रेड रुपीज का हमारा टारगेट होगा। अदर देन that अगर ये आप लोगों को एक नेकलाइन दिख रही है ना, इस पूरी रेंज, ये बॉटम है ये टॉप है, इस दोनों का ये बीच में एक नेकलाइन है।
अब अगर नेकलाइन के ऊपर जाता है तो बाइंग करना है ये टारगेट के लिए, अगर इधर आता है और एक बियरिश कैंडल बनती है तो आप लोगों को शॉर्ट करना है for a target of this. आज भी trading सेशन के अंदर वही हुआ, ठीक है। ये बीच पे इसका कोई ज्यादा यूज नहीं है, बट आप लोग समझ गए होंगे। इस दोनों लाइन के ऊपर मतलब फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड के ऊपर हमें बाइंग करनी है for a target of fifteen thousand nine hundred, और हम लोगों को शॉर्ट करना है फिफ्टीन थाउजेंड सेवन एटी के नीचे अगर इस तरीके के बन रहा है। आप देख रहे हैं ना यहाँ पर एक डबल टॉप टाइप सिनेरियो बना, एक राउंडिंग टॉप बना और राउंडिंग टॉप से एक शार्प फॉल आई। सो यहां पर हम लोगों को कुछ ऐसा कैंडल स्टिक पैटर्न या सिनेरियो देखे तो हम लोगों को यहां शॉर्ट करना है। अब अभी बिल्कुल क्लोज है, अगर कल गैप डाउन खुलता है और इसके नीचे जाना स्टार्ट करता है, क्लियरली शॉर्ट क्लियरली शॉर्ट करना स्टार्ट कर देना अगर गैप डाउन खुल के फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स थर्टी के नीचे जाना स्टार्ट करता है। अगर दोबारा इन्हीं लेवल्स पे खुलता है और हल्के हल्के नीचे जा रहा होता है तो देख लेना पंद्रह मिनट की कैंडल की क्लोजिंग का, बट अगर गैप डाउन खुल के नीचे जा रहा है तो हम लोग वेट नहीं कर पाएंगे। दूसरी चीज, अगर गैप अप खुलता है तो क्या करना है? अगर गैप अप खुलता है तो कोई ट्रेड नहीं है, दोबारा बता चुका हूं, इस लेवल के ऊपर ही बाइंग करनी है, अदरवाइज बाइंग नहीं करनी है। बात करते हैं बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी हमें क्या सजेस्ट कर रहा है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। सो बैंक निफ्टी पे अगर आप देखेंगे, यहां पर भी आप लोगों के सामने एक चीज विजिबल है कि ये टॉप है जो कि fifty thirty five thousand eight hundred rupees का है एंड ये एक बॉटम है, ठीक है, this is the bottom जो कि thirty four thousand nine hundred rupees का है। सो, अब आप लोगों को करना क्या है, एग्जैक्ट अपना अभी भी बॉटम पे ट्रेड कर रहा है। सो, यहां पर आप लोगों को एक चीज मान के चलनी है कि ये जो ऊपर वाली लाइन देख रहे हैं ये thirty five thousand five hundred, जब thirty five thousand five hundred को क्रॉस करेगा तो हम लोग thirty five thousand eight hundred के टारगेट्स तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तीन सौ रुपए कवर कर सकते हैं, बाय साइड कर सकते हैं। अदरवाइज अगर इसके नीचे ब्रेकडाउन देता है जो कि thirty four thousand nine twenty rupees का लेवल है तो हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं, वहां पर भी हम लोगों को आराम से दो सौ रुपए से तीन सौ रुपए इजीली मिल जाएंगे, ठीक है। अब बात करते हैं क्या इस रेंज के अंदर ट्रेड करना है जो कि thirty four thousand nine twenty से लेकर thirty four thousand five twenty है, ठीक है। अब ये जो छह सौ रुपए की जो रेंज है, इस छह सौ रुपए में ट्रेड करना है। देखिए मैं जनरली बोलता कि नहीं ट्रेड करना, बट अगर ट्रेड करना भी है ना तो इस अब पहले अभी हम लोग क्या मान के चल रहे हैं, बात समझिएगा। अभी हम बोल रहे हैं ये टॉप और ये बॉटम है, अब इसको गायब कर दो तो हम मान के चलते हैं ये टॉप और ये बॉटम है। तो इस रेंज के अंदर ट्रेड करने के लिए क्या आप कुछ ऐसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस को फाइंड करो कि इन बिटवीन भी ट्रेड कर सकते हो। बट अब मुझे लग रहा है जिस तरीके से डाटा शो हो रहा है कि ज्यादा टाइम ये एक दो दिन से ज्यादा इस रेंज के अंदर सस्टेन और नहीं कर पाएगा, ठीक है। सो आप लोगों को उस हिसाब से रुकना पड़ेगा, प्लीज बी पेशेंस। और आप लोगों की जो भी मतलब जो डाउनफॉल या अप मूव है वो आप लोगों को अभी आने वाले टाइम पे देखने को मिल जाएगी within a two to three days. So please आप लोग अभी सिट टाइट ऑन मार्केट को वॉच करिए। अब बात करते हैं ऑप्शंस की और देखते हैं ओपन इंटरेस्ट क्या बता रहा है अकॉर्डिंग टू चार्ट्स।
सो, मैंने ओपन इंटरेस्ट ओपन कर दिया आप लोगों के लिए एंड यहाँ पर आप लोगों के सामने विजिबल होगा। सॉरी गाइस, या ठीक है, तो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है सबसे ज्यादा आप लोगों को क्या रेड कैंडल्स दिख रही है, रेड बार्स दिख रहे हैं या ग्रीन बार्स दिख रहे हैं। ऑफकोर्स सब कह सकते हैं कि सबसे ज्यादा और सबसे बड़े हम लोगों को रेड बार्स दिख रहे हैं। सो रेड मींस बियरिश और ग्रीन मींस बुलिश। सो ये जो बीच में आप लोगों को लाइन दिख रही है that is fifteen thousand seven hundred, जिसके आसपास अभी क्लोजिंग मिली है हम लोगों को निफ्टी की। सो, वहां पर कहीं पर भी आप लोग अगर देखेंगे तो कोई ज्यादा पोजीशन ही नहीं बनी है फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास। इसका मतलब ये डोनेट कर रहा है कि अगर कल नीचे गिरना स्टार्ट करता है तो कहीं पर रुकने की जगह नहीं है, और वो रुकने की जगह है fifteen thousand four fifty to four sixty के आसपास। और मैंने आप लोगों को भी चार्ट्स पे क्या टारगेट बताया, अगर fifteen thousand six thirty break होता है तो टारगेट होगा फिफ्टीन थाउजेंड फोर सिक्सटी का, ठीक है। तो उसके हिसाब से आप लोग अपना ट्रेड कर सकते हो। अदरवाइज अगर ऊपर जाता है तो ऊपर इसको बहुत हर्डल फेस करना है, fifteen thousand seven fifty, eight hundred, eight fifty, हर जगह उसको हर्डल फेस करने को मिल रहे हैं। सो अगर ऊपर जाता है तो वहां पर एक सेलिंग प्रेशर दोबारा आ सकता है। सो हायर साइड में सेल ऑन राइज करना है, अदरवाइज अगर ब्रेकडाउन हो या हमारी सपोर्ट का तब हम लोगों को शॉर्ट करना है, अदरवाइज बाय का कोई सिनेरियो नहीं है और साइडवेज तो आपको करना नहीं है। कॉल और पुट चेंज अगर आप देखेंगे तो पुट हो गया है नेगेटिव पे, तो यानी कि जिन लोगों ने भी पुट राइटिंग जो भी सपोर्ट बना के बैठे हुए तो वो लोग निकल गए हैं क्योंकि उन लोगों को लग रहा है कि मार्केट नीचे जा सकती है। अदरवाइज ऊपर कॉल चेंज पे seven point seven lakh seven point seven million की ओपन इंटरेस्ट की पोजीशन बनी है, that indicates कि वहां पर हायर साइड में बहुत ज्यादा सेलिंग प्रेशर है और बहुत मुश्किल है निकलने के लिए। ओके, इसके अलावा बैंक निफ्टी की बात करते हैं। सो बैंक निफ्टी पे देखेंगे तो अकॉर्डिंग टू निफ्टी और बैंक निफ्टी क्या शॉर्ट करना चाहिए। सर आप बोल रहे हो बार बार शॉर्ट करो तो क्या शॉर्ट करें, दोनों करें कि एक चीज? मेरे लिए जो बेटर ऑप्शन है according to, not according to charts, according to open interest और ऑप्शंस का डाटा, मेरे लिए जो सबसे ज्यादा सूटेबल है that is Nifty, क्योंकि निफ्टी बहुत बार सपोर्ट ले चुका है अकॉर्डिंग टू बैंक निफ्टी। तो अगर निफ्टी ब्रेक करता है तो निफ्टी पे ज्यादा सेलिंग प्रेशर आएगा अकॉर्डिंग टू बैंक निफ्टी। अब बैंक निफ्टी ओपन ये डाटा के थ्रू अभी नहीं दिखा रहा, हो सकता है कल मार्केट खुले तो वो डाटा बिल्कुल बदल जाए, ठीक है। सो अभी पुट और कॉल चेन देखेंगे तो ज्यादा डिफरेंस है, बट मैं मान के चलूंगा इतना तो रहता ही है, ठीक है। अदर देन that कि thirty five thousand three hundred to five hundred ये लेवल निकलना बहुत ज्यादा मुश्किल है। सो, अगर आप लोगों को इसी लेवल पे मिलता है तो आप लोग शॉर्ट करना स्टार्ट कर सकते हैं। अदरवाइज अगर thirty two five thirty four thousand nine hundred break होता है, जो लेवल ये रहा, ये लेवल ब्रेक होता है तो वहां पर आप लोग शॉर्ट कर सकते हैं। बैंक निफ्टी के लिए नीचे नीचे सपोर्ट्स हैं जो आप लोगों को दिख रहे हैं, तीन चार बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल्स दिख रही हैं, बट निफ्टी पे ऐसा कुछ नहीं दिख रहा। सो वहां पर निफ्टी को शॉर्ट करना it's more preferable और more good rather than shorting Bank Nifty.
अब बात कर लेते हैं, सारे डाटा की बात हो गई, अब बात करते हैं एक बार एफ I R data की। सो एफ I R data हम लोगों को क्या बता रहा है? सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉल लॉन्ग करी थी एफ I R data ने आज के मार्केट पे three point five lakh, call short करी थी two point five five lakh. So अगर हम ये मान के चले तो नेट बुलिश है वो लोग one lakh quantity, one lakh quantity वो लोग कॉल में बुलिश है। इसके अलावा अगर हम लोग पुट साइड में बात करें तो उन्होंने पुट लॉन्ग करी हुई है four point one four lakh और पुट शॉर्ट करी हुई है one point nine three lakh. So वो लोग बियरिश है पुट साइड, पुट को, को लेकर वो लोग बियरिश है two point two lakh quantities पे। सो अगर हम लोग बुलिश और बियरिश को डिफरेंस भी करें तो हमें पता लग रहा है कि वो लोग ऑप्शंस पे शॉर्ट है, ऑप्शंस पे वो लोग बियरिश है। उन लोगों ने सीधा सबसे ज्यादा लॉन्ग मतलब को बाय करे हुए हैं ऑप्शंस को रेदर देन शॉर्ट। सो वो लोग मान के चल रहे हैं कि अगर गिरावट या बाइंग आती है तो वो बहुत तेजी से आएगी, कि वहां पर वो लोग जिन लोगों ने ऑप्शंस पे बाइंग कर रखी है उस पे वो लोग सबसे ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। अब अगर हम बात करें कॉल लॉन्ग और सिर्फ पुट लॉन्ग की, सो आप देखेंगे तो दोनों का डिफरेंस सिर्फ एक लाख रुपए का है और बिल्कुल पास में है। सो वो लोग ये भी मान के चल रहे हैं कि अगर बहुत तेजी से फॉल आता है तो वो रिकवरी भी दोबारा आ सकती है, ठीक है। तो इस बात को हम लोगों को याद रखना है। अदर देन that नीचे आते हैं तो नीचे आप देखेंगे इंडेक्स फ्यूचर में बाइंग हुई है। पिछले टाइम क्या हुआ था, इंडेक्स फ्यूचर में उन लोगों ने शॉर्ट करके रखा हुआ था इलेवन हंड्रेड करोड़ का, ठीक है, सॉरी यहां पे था फोर फिफ्टी करोड़ का शॉर्ट था और साथ में उन लोगों ने ऑप्शंस को भी शॉर्ट करा था, तो वहां पर हमें पता था कि सेलिंग प्रेशर हायर साइड में आ सकता है। अब इन लोगों ने फ्यूचर को लॉन्ग करा हुआ है, उसके अकॉर्डिंग उन लोगों ने पुट को मतलब ऑप्शंस पे बियरिश है, फ्यूचर पे वो लोग लॉन्ग है। सो एक तरीके की हेजिंग उन लोगों ने ऑलरेडी बना रखी है। सो वो लोग भी यही मान के चल रहे हैं कि अगर गिरावट आती है तो वहां पर बाइंग आ सकती है, अगर बाइंग आती है तो वहां पर गिरावट आ सकती है। सो मार्केट अभी भी ब्रेकडाउन और ब्रेकआउट जरूर देगी, बट वहां पर सस्टेन नहीं कर पाएगी, फॉल्स ब्रेकआउट फॉल्स ब्रेकडाउन होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। इस पे आपको क्या करना है, इस पे आपको करना है गाइस कि अगर ब्रेकडाउन आता है आपको अच्छे खासे टारगेट्स मिल रहे हो, ज्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखना। बैंक निफ्टी को हंड्रेड टू वन ट्वेंटी points और निफ्टी को फिफ्टी टू सेवेंटी पॉइंट्स के आसपास मिल रहे हो, प्रॉफिट बुक करके निकलो। उसके बाद जितना नीचे जा रहा है ऊपर जा रहा है आपको कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये डाटा में दिखा रहा है कि रिकवरी आ सकती है। जिस तरीके से मार्केट आज बुलिश थी और एक पंद्रह मिनट की कैंडल में एक पूरी मार्केट नेगेटिव पे आ गई थी। सो ऐसा सिनेरियो दोबारा बन सकता है, आपके प्रॉफिट्स लॉसेस पे कन्वर्ट ना हो, ये बातें आप लोगों को याद रखनी है। सो अर्ली एग्जिट अभी मार्केट पे अच्छा रहेगा, ठीक है guys. Thank you so much. आप लोगों को ये अगर मेरा डाटा, ये मेरा सारा सिस्टम, मेरा सेटअप समझ में आया हो और आपको यहाँ पर कुछ सीखने को या आप लोगों को कुछ प्रॉफिट्स मिल रहे हो, सो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर करिए जिन लोगों को भी इंटरेस्ट है स्टॉक मार्केट के अंदर, और हमारे चैनल को ग्रो करने में मदद करिए। Thank you guys, मैं मिलता हूँ आप लोगों से कल एक दोबारा वीडियो में, ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।